सो, जैसे कि आप लुक देख पा रहे हो कितनी dewy glossy and smoky glittery eyes हैं तो यही लुक आप सीखने वाले हो। उससे पहले मेरा इंस्टाग्राम का चैनल आप फॉलो कर लो जिस पे आपको सारी टिप्स एंड ट्रिक्स सीखने को मिलेगी सारी डिटेल नॉलेज देखने को मिलेगी और सोशल मीडिया कैसे हैंडल करते हैं मतलब बहुत कुछ है बहुत सारी लुक्स मेरा क्लाइंटेज वर्क वगैरह आप सब कुछ देख सकते हो। और अगर कोई क्लास ज्वाइन करनी है तो इस पर सारी की सारी अपडेट्स आपको आने वाली हैं तो जाके जल्दी से फॉलो कर लो। सो स्टार्ट कर रहे हैं अपनी लुक से तो आपने लुक देख ली है तो उसमें कैसी डुई फिनिश है डुई फिनिश कब हो सकती है? अगर मेरी स्किन बहुत फ्लॉलेस है एंड मेरी स्किन अच्छे से वेल प्रेप्ड है। तो सबसे पहले हम प्रेप कर रहे हैं और मैंने रिकोड का रोज़ गोल्ड ऑयल यूज़ करा है। अगर स्किन ड्राई है तभी यूज़ करो, अगर ऑयल है तो आप अवॉइड कर सकते हो। उसके बाद हमने आई प्राइमर लगा लिया है। आई प्राइमर आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, जो मैंने अभी यूज़ करा है वो एक thick based eye primer use करा है। देन उसको हल्का हल्का हम सेट कर रहे हैं विद द ट्रांसलूसेंट पाउडर, क्योंकि हमने जेल बेस्ड प्रोडक्ट लगाना है तो उसको सेट करना ज़रूरी था। उसके बाद मैंने रिकॉर्ड की पेंसिल ली है और उसे ऊपर ऊपर मैं अच्छी तरह स्मज करूँगा और थोड़ा सा राउंड शेप में, ताकि जो मेरा स्मोकी है वो अच्छे से मेंटेन रहे। एंड मैंने अभी chocolate brown, dark brown pomade लिया है। पोमेड इसीलिए लिया है क्योंकि जितना जेल बेस्ड मेरा प्रोडक्ट होगा उतने मेरा आई शेडो वर्क भी स्ट्रॉन्ग होगा। सो हमने, मैंने डार्केस्ट ब्राउन जो स्मोकी इफेक्ट देगा तो मैंने अभी वो पोमेड लगाया है अच्छी तरह से। और आप देख रहे हो कितनी अच्छी शेप में लगाया है डी फॉर्म में, ताकि मेरा जो कलर है वो उतने ही एरिया में ब्लेंड हो, इनर और आउटर कॉर्नर उसका मेंटेन रहे। और जितना छोटा ब्रश लोगे उतनी अच्छी ब्लेंडिंग होगी, मतलब उस एरिया के अकॉर्डिंग आपने ब्लेंडिंग ब्रश को पिक करना है। ये नहीं कि एरिया छोटा है और बड़ा पिक कर लिया तो वो इतना ज़्यादा ब्लेंड हो जाता है कि वो हर जगह ब्लैक ब्लैक फैलना शुरू हो जाता है। अब हम इसे ब्लेंड करना शुरू करेंगे, सेट करना शुरू करेंगे। आपने जो नोटिस करना है मेरे हैंड की मूवमेंट, मैं ब्रश कौन सा उठा रहा हूँ, मैं कलर कौन सा उठा रहा हूँ और कैसे ब्लेंड कर रहा हूँ, तो इन सब चीज़ों को आपने गौर करते चलना है। अभी मैंने क्या किया, अपना डार्केस्ट ब्राउन शेड लिया और उसे मैं सेट कर रहा हूँ विद द आई शेडो और ब्रश से, ताकि जो उसका स्मोकी कलर है वो और उठ के इंटेंस होके आए और वो अच्छी तरह से जो मेरा शेडो है, जो मैंने जेल लगाया है, वो डैब डैब करके ड्राई हो जाएगा और सेट हो जाएगा। अगर मैंने सेट नहीं किया तो भाई आई क्लाइंट अपनी आईज़ तो ओपन करेगा ही और आईज़ ओपन होने से क्रीजेस तो आएंगी ही आएंगी। तो और थोड़ा स्मोकी करने के लिए मैंने अपना ब्लैकआउट शेड ले लिया फ्रॉम अर्बन डीके और जो आउटर कॉर्नर है उसको मैंने और डार्क कर लिया। अब आ गई है बारी जो फेवरेट पार्ट आप सबकी, ग्लिटर लगाने की। तो ग्लिटर लगाने से पहले मैं एक बेस बना रहा हूँ और जो मैंने बेस लगाया वो है मैंने शिमर का अपनी नॉटी पैलेट से, और जो हुडा की पैलेट है उसकी शिमर्स बहुत अच्छे होते हैं, तो आप कोई भी शिमर लगाते हो बहुत उठ के आता है। जस्ट उसमें जो एक दो होते हैं ना कि प्रेस्ड ग्लिटर्स में, उसको उसके अलावा मेरे को सारे शिमर्स उसके अच्छे लगते हैं। सो लिट की ग्लू आप देख चुके हो, तो लिट की ग्लू से हम लगा रहे हैं अपने लिट कॉस्मेटिक्स के ग्लिटर। लिट कॉस्मेटिक्स एक one of the best brand है ऑफ ग्लिटर, जिसके ग्लिटर्स शाइन बहुत अच्छा करते हैं, फॉल ऑफ बहुत कम होते हैं और बहुत ईजीली और मर्ज हो जाते हैं, तो बहुत ही अच्छे हैं। ठीक है, आप देख रहे हो कितनी शाइन और आइस कितनी उठ के आ रही हैं। ग्लिटर लगाने के बाद मैं हमेशा हमेशा अपना फिंगर डैप करता हूँ ताकि जो नॉन ग्लूड पार्टिकल्स हैं ना वो पहले ही बाहर आ जाएं, क्योंकि आप देखते हो बाद में बेस पे आते रहते हैं तो बहुत तंग करते हैं, तो इसलिए मैं पहले ही निकाल देता हूँ। एंड बारी आ गई थी लाइनर की, तो लाइनर लगाने के बाद आप देख रहे हो मेरे आईज़ कितनी फिनिश्ड और बैलेंस्ड लग रही है। तो अब हमें अपना फेस को क्लीन करना है अच्छी तरह वाइप से, ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी निकल जाएगा, जो मर्ज होना है वो सब मर्ज हो चुका है, और जो हमारे ग्लिटर पार्टिकल्स हैं वो सारे फटाफट इधर उधर हो जाएं, निकल जाएं, नहीं तो वो इतने तंग करते हैं भाई, बस पूछो ना। अभी हम लगा रहे हैं स्मैश बॉक्स का प्राइमर, फोटो फिनिश प्राइमर, क्योंकि हमने ऑयल लगाया हुआ है तो उसको थोड़ा सेट करने के लिए हम स्मैश बॉक्स का फोटो फिनिश प्राइमर लगा रहे हैं, जो ऑल स्किन टाइप है, ड्राई नहीं करता, बेस को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत हेल्प करता है और मेरा फेवरेट प्राइमर है अभी तक का। अच्छी तरह से स्किन में ब्लेंड करना है, मर्ज करना है। एक जगह अगर ज़्यादा लगा रह गया तो वहाँ से अपनी फाउंडेशन जो है वो स्किप होती रहेगी। अब बारी आ चुकी है हमारी करेक्शन की, तो करेक्शन के लिए मैं रिकोड की पैलेट यूज़ कर रहा हूँ, उसमें से ऑरेंज करेक्टर मैंने पिक करा है। और कहाँ कहाँ करेंगे, फॉरहेड पे, अंडर आइज पे, एंड उसके बाद अराउंड द माउथ पे। आपको जहाँ जहाँ थोड़ी थोड़ी डार्कर प्रॉब्लम दिख रही है वहाँ वहाँ ऑरेंज आपने लगाना ही लगाना है। टेक्निक सेम होती है, प्रोडक्ट चेंज होते रहते हैं, लुक चेंज होती रहती है, बट कभी भी मेकअप करने का तरीका चेंज नहीं होता, मेकअप वही रहते हैं। ठीक है, ब्रांड्स चेंज हो जाते हैं क्योंकि ब्रांड न्यू आते हैं, पुराने चले जाते हैं, पुराने फिर हम यूज़ करने लग जाते हैं, तो वो डिपेंड करता है आपको कौन सा सूटेबल रहता है, आपको किसका फिनिश अच्छा लगता है वो आप यूज़ कर सकते हो। बस टेक्निक सीखनी है आप इसने आपने इस वीडियो में। तो मैंने अभी उठाया है बड़ा फ्लैट ब्रश, क्योंकि पूरा हमने फेस को कवर करना है, तो बड़ा फ्लैट ब्रश लेके मैं अपने फेस पे डैब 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 कर रहा हूँ। मैं ड्रैग बहुत कम करता हूँ, आपको जैसे कंफर्टेबल लगे आप ये वाला तरीका भी अपना सकते हो, क्योंकि ड्रैग करने से क्या होता है ना, नीचे वाला जो प्रोडक्ट होता है वो सारा हिलता है और मेरे को हर चीज़ डैबिंग मोशन में लगानी अच्छी लगती है। तो अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ फॉरएवर का कंसीलर और इसका fair shade according to my model use कर रहा हूँ। और कहाँ कहाँ लगाते हैं, फॉरहेड पे, अंडर आइज पे, और उसके बाद अपर लिप्स, चिन, नोज़, हर जगह जहाँ जहाँ आपको हाईलाइट करना है। और उसके बाद उसे अच्छी तरह से आपको ब्लेंड करना है। तो आपने ये चेहरा देके डरना नहीं है, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी हाईलाइटिंग दिख रही है। जैसे ही आपका ब्राउन्जर, ब्लश, हाईलाइटर आएगा, यही लुक बड़ी सी प्यारी सी निकल के आती है। तो एक टाइम पे तो आपको हाईलाइट करना पड़ता है, नहीं तो आपको जो फेस लुक है ना वो डल होना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो अब बारी आ गई है ब्लेंडर की, तो मैं ब्लेंडर यूज़ कर रहा हूँ अभी प्रॉश का, और उसे अच्छे से इनर इनर ब्लेंड कर रहा हूँ।
इनर कॉर्नर को अच्छी तरह ब्लेंड किया करो, जहाँ पर आपकी गलतियाँ मैं अपने स्टूडेंट्स को देखता हूँ, इनर कॉर्नर और अंडर आइज पे क्रीजेज, ये चीज़ इतनी बारी सिखाने पे भी नहीं सीखते हैं हम, क्योंकि हमारा फोकस नहीं होता है इस चीज़ पे। और यही चीज़ें बाद में आउटकम में सबसे अलग दिख रही होती हैं। अंडर आई लाइंस इतनी ज़्यादा आ रही हैं, उसके बाद इनर कॉर्नर भी हमारी नीट नहीं है, शेडो रुका हुआ है या शिमर रुका हुआ है, या हमारा जो कंसीलर है वही एक जगह इकट्ठा हो, ये चीज़ें मत होने दिया करो। घुस जाया करो makeup में जब makeup करते हो कि यार हमारी फिनिशिंग बहुत अच्छी आनी चाहिए। सो मैंने अभी लिया है एक लिप एंड चीक टिंट और उसे अच्छी तरह मैं लगाऊंगा अपने चीक्स पे और स्माइल करवा के लगाता हूँ ताकि मेरे को एरिया थोड़ा डिफाइन हो जाए कि कौन-कौन से एरिया पे मेरे को लगाना है। और ना आप एक शेप बना देते हो ब्लशर की, ऊपर से नीचे तक एक स्ट्रेट, वैसे नहीं, देखो मैं ब्लेंड करके लगा रहा हूँ ना अच्छी तरह, ताकि जो मेरा ब्राउन्जर है वो भी मेंटेन रहे। कई बार तो हम ब्राउन्जर ही छुपा देते हैं, तो वो मत करना, गलती से हो गया छिप गया कोई बात नहीं, रिपीट कर लो, बट छुपाने की कोशिश मत किया करो, या तो फिर मत लगाओ, ठीक है। तो उसके बाद हमने अंडर आइज पे अच्छी तरह पाउडर सेट करा और फुल फेस पे तो हम पाउडर सेट करेंगे क्योंकि ज़रूरी है पाउडर सेट करना। डुई के चक्कर में ये मत किया करो कि पाउडर हमने कम सेट करना है, पाउडर नहीं सेट करना। उससे क्या होता है, हमारा जो बेस है, किसी ने हाथ लगाया या कुछ भी गलती से हाथ लग गया तो आपका जो बेस है वो पूरा का पूरा हाथ में आ जाएगा, ठीक है। सो अभी हम कर रहे हैं पाउडर वाली चीज़ें। पाउडर लग चुके तो पाउडर के बाद हम सारी पाउडर वाली चीज़ें करें, like powder blush, powder contour, powder highlighter. So अभी मैं ब्रॉन्जिंग कर रहा हूँ from my favourite brand Tilbury. इसका ब्रॉन्जर बहुत ही सॉफ्ट एंड बहुत ही अच्छा है और बहुत ही ज़्यादा हार्श लुक बिल्कुल नहीं देता। सो आप देख सकते हो हम अच्छी तरह से इसको ब्लेंड कर रहे हैं और कहाँ कहाँ करते हैं ब्रॉन्जिंग आपको पता है। और यार रेगुलर वीडियोस देखा करो, रेगुलर वीडियोस देखा करो, जितनी बारी आपके स्टेप्स माइंड में बैठेंगे ना उतना आपका makeup अच्छा होगा, जितना टेक्निक बैठेगी उतना ज़्यादा makeup अच्छा होगा। सो टेक्निक पे ज़रूर फोकस किया करो। काजल अगर लगाते हो तो काजल इंटेंस दिखना चाहिए, काजल अगर इंटेंस नहीं दिख रहा तो मज़ा नहीं आता है। मतलब आधा अधूरा लगा हुआ है, एक जगह बहुत ज़्यादा लगा है, एक जगह कम लगा है, तो इवन लगाना चाहिए, ज़्यादा ही लगाना चाहिए। काजल लगाओ तो काजल दिखना भी तो चाहिए ना। जिन क्लाइंट्स को काजल अच्छा लगता है वो लगा के ही खुश रहते हैं, जिनको नहीं अच्छा लगता उनके मत लगाओ, ज़बरदस्ती नहीं, नहीं जी मैम हमने तो लगाना ही है, नहीं आप मत लगाओ मैं नहीं लगाऊंगी। क्लाइंट के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते क्योंकि जाते हुए उसने फिर लगवा जाना। तो बेटर क्या है कि आप पहले ही लगा दो रादर कि आप बाद में टाइम वेस्ट करो। मस्कारा, मस्कारा जो हमने यूज़ करा है फेरा रुशी का, और उसे अच्छी तरह अपनी लैशेज़ को क्लीन किया करो, फिर लैशेज़ लगाया करो। अलग से कई बारी दिख रही होती है हमें कि उस पर डस्ट बैठी है, फाउंडेशन कंसीलर का लगा हुआ है पैच, उसके बाद पाउडर बैठा हुआ है।
उसके बाद हम ब्रो बोन को हाईलाइट कर रहे हैं विद द स्टिला। हल्का हल्का सा अपने ब्रो बोन को हाईलाइट करेंगे, एक शिमरी सी लुक आ जाती है। ये स्टिला का किटन शेड है भाई, बड़ा बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा है। आईब्रोज़ एक मेजर रोल प्ले करती हैं हमारी लुक में। सो आईब्रोज़ बना रहे हैं हम अच्छे से और उसे फिल करेंगे और इवनली फिल करेंगे। आपकी जो आँख होती है ना, कई बार वही नहीं अपलिफ्ट होती तो हमारी लुक निकल के नहीं आती, तो आँख ज़रूर अपलिफ्ट होनी चाहिए। सो गाइस, अगर किसी को मेरे लाइवली एक मास्टर क्लास सीखनी है तो मेरी एक ब्राइडल मास्टर क्लास आ रही है, आप मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके डिटेल ले सकते हो। वो है twenty eight, twenty eighth of May and अभी ऑफर भी चल रही है, तो अगर आप एनरोल कराओगे बहुत ही आपको अफोर्डेबल प्राइस पे मिलेगी। प्लस उसमें एल जी का लिप पैलेट का राज भी बताने वाले हैं, प्लस उसमें सारी detail knowledge one on one session होने वाला है हमारा, आ, मतलब क्वेरीज का। तो एक प्रॉपर एक डिटेल लुक आप सीखने वाले हो ब्राइडल की, तो ज़रूर ज्वाइन करना और आपको बहुत कुछ बहुत नॉलेज मिलने वाली है। अगर आप मेकअप सीखना चाहते हो ना तो आ जाओ, बहुत अच्छी क्लास करने वाले हैं, ठीक है। तो इसी से ही हमारी लिप शेप बना के लिप कलर लगा के हमारी जो फाइनल लुक है वो देख रहे हो कितनी ही प्रिटी निकल के आ रही है। और हम लिप कलर कैसे लगाएंगे, कुछ पिंक न्यूड्स में, पीची न्यूड्स में, ताकि जो हमारी लिप लुक है उसके साथ वो प्रॉपर एक लिप कलर जाए। और लिप शेप अच्छी बनी होना बहुत ज़रूरी है, तो इसीलिए हम यूज़ कर रहे हैं लिप वॉन्ड लिप शेप बनाने के लिए। और लुक आप देख ही सकते हो कितनी प्रिटी निकल के आ रही है। और हेयर को क्लीन करना बिल्कुल नहीं भूलना, जैसे आपने हेयर क्लीन करे आपकी लुक और एनहांस हो जाती है। और हेयर ओपन करने से तो ऑब्वियसली जब तक हेयर टाइट होते हैं ना हमारी लुक नहीं आ रही होती है। और एंड में हम अप्लाई करेंगे हमारा फेवरेट पार्ट जो लिप्स का है वो है एक क्रीमी लिप कलर, ताकि जो हमारी ग्लास फिनिश है वो भी मेंटेन रहे। प्लस मैटिफाइंग पहले लिक्विड इसलिए लगा देते हैं ताकि जो स्टेबिलिटी है वो भी मेंटेन रहे। और हमने जो भी यूज़ करा है क्रीमी लिप कलर वो यूज़ करा है रिकोड का नंबर सेवन। और एंड में हम यूज़ कर रहे हैं लिप ग्लॉस थोड़ी पिंकी लुक में, ताकि जो हमारी फिनिशिंग है ग्लास लुक वो मेंटेन रहेगी proper all over the face. Neck bronzing करके। सो गाइस हमारी जो लुक है वो कंप्लीट हो चुकी है। मेरे को लाइक कमेंट एंड शेयर करके ज़रूर बताना कि आपको लुक कैसी लगी। Bye bye guys.